Hello friends, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और आप मैं आपके लिए मैं एक और इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। जो बच्चे जो हैं compartment या फिर वो इम्प्रूवमेंट के लिए या रीअपियर के लिए जो है फॉर्म फिल करना चाहते हैं, वो इस वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे जो है फॉर्म को फिल करना है। तो मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें। तो चलिए, सबसे पहले आपको गूगल में आ जाना है और टाइप करना है HBSE। जैसे ही आप ये टाइप करोगे तो आप यहाँ पर आ जाओगे पेज पर, और यहाँ पर आपको B S C H dot org dot in यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस लिंक पर। और जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करोगे तो एंटर वेबसाइट हो जाना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर एक लिंक दिखेगा नीचे की तरफ आते हुए, registration form for regular 10th and 12th compartment improvement exam. और नीचे दूसरा लिंक है registration form for open 10th 12th reappear exam September 2020। तो आपको जो भी फॉर्म फिल करना है उस पर आप क्लिक कर दोगे। जैसे मान लीजिए किसी को इम्प्रूवमेंट का फॉर्म भरना है तो मैं क्लिक कर दूंगा, और जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये आप नए पेज पर रीडायरेक्ट हो जाओगे। अब या तो आप स्कूल के थ्रू भरवा सकते हैं अपने फॉर्म को, या फिर अगर चाहते हैं आप तो खुद भी भर सकते हैं। फ़ीस जो है रजिस्ट्रेशन वो सेवन फिफ्टी रुपीज़ पर स्टूडेंट है 13 अगस्त तक। अगर उसके बाद भरोगे तो 100 रुपये फ़ाइन लगेगा। फिर उसके बाद भरोगे यानी कि 20 अगस्त के बाद तो 300 रुपये आपको और देने पड़ेंगे, यानी कि फ़ाइन लगेगा। और अगर 3 सितंबर के बाद आप भरोगे तो आपको 1000 रुपये जो है फ़ाइन देना पड़ेगा। तो भरने का तरीका क्या है, आपको click here for self registration, यहाँ पर एक लिंक दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करोगे आप एक नए पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। आपको अपनी क्लास जो है वो सिलेक्ट कर लेनी है, जैसे सेकेंडरी है या फिर सीनियर सेकेंडरी है। मान लीजिए आपकी सेकेंडरी क्लास सीनियर सेकेंडरी है, आपको किसके लिए अप्लाई करना है, एडिशनल के लिए या पार्शियल इम्प्रूवमेंट के लिए या compartment के लिए, वहाँ पर आप क्लिक कर दोगे। मान लीजिए मुझे जो है पार्शियल इम्प्रूवमेंट करनी है। जैसे ही आप ये क्लिक करोगे आपके पास दो तीन ऑप्शन जो है और खुल जाएंगे, जैसे कि ईयर 2020, सेशन जो है आपका मार्च या जुलाई कौन सा है उसके लिए आप, आ, यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे। मान लीजिए मेरा जो है मार्च है मान लो। फिर आपको जो पुराना रोल नंबर है वो डाल देना है, मान लीजिए मेरा रोल नंबर ये है। फिर आपको क्या करना है, जो डेट ऑफ बर्थ है वो डाल देनी है। और जैसे ही आप ये क्लिक या ये इन्फॉर्मेशन डाल दोगे आपको सर्च कर लेना है, तो आपका एक जो है डाटा यहाँ पर निकल आएगा। जैसे ही आप यहाँ पर सर्च करोगे तो आपको एक डाटा मिलेगा जिसमें आपने फॉर्म को फिल कर देना है। तो ये आपकी जो है प्रोसेस रहेगी फॉर्म को फिल करने की। बाकी अगर आप चाहते हैं कि स्टेप बाय स्टेप मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाऊं किसी का, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, तो मैं आपको फिल करके दिखा दूंगा। तो यही मैं इस वीडियो में बताना चाहता था। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video.